गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज का ब्लॉग जैसा कि देख सकते हैं, अभी मैं सुबह से ही स्टार्ट कर रही हूँ, मॉर्निंग टाइम है ये। सो दोस्तों, आप लोग से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मुझे इसी तरीके से आगे बढ़ाते रहिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी पहले सो के उठ के मैं सबसे पहले यही काम कर रही हूँ। आज बेड रूम सब थोड़ा सा गंदगी हो गई थी, काफ़ी दिन हो गए थे सब मच्छरदानी ये सब धुले हुए। सो आज दिन भी संडे का है, ऐसे तो अभी रोज़ संडे ही समझो है, लॉकडाउन है ऐसे भी कोरोना के कारण, तो अभी तो ऐसे भी सभी चीज़ें बंद ही रहती है। तो वही अभी काफ़ी दिन हो गए थे तो सोचा चलो आज सुबह सुबह यही काम करते हैं, वॉशिंग मशीन में इसको धुलने के लिए डाल देती हूँ, ऐसे धुलते भी रहेगा और उसके बाद अपना जो भी घर का सुबह का काम होता है वो सब कर कर लूँगी। तो अभी मैं जा रही हूँ वॉशिंग मशीन में कपड़े डालने के लिए। तो ये सेमी ऑटोमेटिक वाला मशीन है, वॉशिंग मशीन है, तो इसमें थोड़ी परेशानी तो होती ही है क्योंकि सब चीज़ें इसमें पानी ये सभी ऊपर से अलग से ही डालना होता है। उसके बाद अभी मैं आ गई हूँ नीचे झाड़ू लगाने के लिए। तो अभी जैसे सुबह में सभी घर को हमारे इधर सब पहले साफ़ सुथरा करते हैं, उसके बाद ही खाना बनाने का स्टार्ट करते हैं। तो फ़िलहाल अभी मैं पहले झाड़ू लगा लेती हूँ। ये ना अनाज वाला रूम है, इसमें सिर्फ अनाज ही रखे जाते हैं। देख ही सकते हैं कोने में एक बड़ा सा ड्रम भी रखा हुआ है। सारे में ना बोरे में कट्टे में करके सब में अनाज है, किसी में मक्के है, गेहूँ है, किसी में सरसों है, यानी किसी में सरसों की खली है, इस तरीके से किसी में चावल भी है, डब्बे में चावल है, नीचे में आलू है। तो इस तरीके से सभी चीज़ें रखी रहती हैं। और अभी मैं फ़िलहाल झाड़ू लगा ले रही हूँ। सो अभी आज मैं बना रही हूँ तुरई की सब्ज़ी और तुरई और भिंडी की एक साथ मिला के सब्ज़ी। तो वही अभी मैं काट रही हूँ और इसको काट लेते, पहले इसका तो छिलका उतारना पड़ता है ना तुरई का, तब जाके इसको काटते हैं। सो साथ ही में मैं सफाई भी करते चलती हूँ ना, एक साथ बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। तो इसके छिलके जो भी थे ये तो गाय खा लेगी, तो इसको फ़िलहाल अभी एक जगह रख देते हैं, एक ही बार सब देंगे गाय को। तो ये देखिए मैं ले करके सभी को बैठ गई हूँ धो करके, और ये हमारे खेत से ही निकला हुआ है। सभी चीज़ें हमारे खेत में हो जाती हैं खाने के लिए, जितने भी चीज़ें होते हैं नॉर्मली जो बेसिक चीज़ें हैं वो सब हमारे खेत से ही निकल जाता है। तो ये अभी काट करके रख लेती हूँ, बारीक बारीक काटना होता है, अभी साथ में भिंडी भी काट लेंगे इसी में और प्याज भी।
सो दोस्तों, आप लोगों से मैंने एक खटाई की रेसिपी शेयर की थी जो कि पिछले वीडियो में। ये मल्टीपर्पज़ खटाई है। आप जिस भी चीज़ में खटाई पाउडर या आमचूर पाउडर इस्तेमाल करते हैं ना, उस चीज़ में आप ये मैंने आम से बनाया हुआ है ये खटाई, तो इसमें डाल करके आप रख सकते हैं। ये एक साल दो साल तक बड़े आराम से ये स्टोर करके भी रखा जा सकता है। तो अब ये फाइनली तैयार हो गया है, आज लास्ट डे है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं मैंने छोटी कटोरी से तेल लिया हुआ है, सरसों का कच्चा तेल लिया हुआ है और इस एक डब्बे में करके डाल दिए हैं। और ये तेल जो है सरसों की तेल इसी में डाल देंगे। इसको भिंगा भिंगा देना है इसने कि अच्छे से भींग जाए। बहुत ज़्यादा हमें इसमें तेल देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तेल दिया और इसको पूरा मिला देंगे। और मिलाने में के बाद दो तीन दिन धूप लगा देंगे, क्योंकि तेल हमने सरसों तेल हमने कच्चा दिया है, तो इसलिए दो तीन दिन में ये धूप में अच्छे से तेल भी पक जाएगा और अचार भी अच्छे से सेट हो जाएगा तेल के साथ। सो देख सकते हैं ये इतना अच्छा लग रहा है ना। और जब आपको काम आमचूर पाउडर ना हो तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। सो फाइनली अब अचार बनाने के बाद यहाँ पे मैं किचन का काम अब शुरू कर देती हूँ, खाना बनाने का। तो दूध मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है सबसे पहले, और दूसरी तरफ हम चाय बना रहे हैं। तो चाय में ना जनरली अभी कोविड का समय है, तो मैं ज़्यादातर अभी डेली हम लोग तुलसी का पत्ता जो होता है ना उसके साथ मिला के हम चाय बनाते हैं डेली। तो अभी ये देख सकते हैं बिस्किट निकाल रही हूँ। बिस्किट के साथ ही हम सुबह सुबह खाली पेट कहते हैं चाय नहीं पीना चाहिए, तो बिस्किट के साथ हम लोग चाय पीते हैं। सो दोस्तों आप लोग भी ये लीजिए, चाय पी लीजिए। सो दोस्तों सब्ज़ी बनाने के लिए ना पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई को गर्म कर लिया हुआ है, उसमें तेल डाल के, सरसों की तेल डाल के, तो इसमें मैंने थोड़ा सा तीन चार सूखी मिर्च और थोड़ी सी जीरा इसको डाल दूँगी इसी में तेल में, और इसको एक बार मिलाएंगे। और मिला ये सब्ज़ी आप लोग बना के देखना, बहुत अच्छा बनता है, हेल्दी रेसिपी है ये, आप लोग इसको बनाना। इसमें मैंने ना प्याज डाल दिया है, दो प्याज मैंने काटे हुए थे, तो ये प्याज जब अच्छे से फ्राई हो गया है तो अभी इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी डाल दे रही हूँ। मसाले नहीं डालेंगे, हल्का मसाला डाल के, जैसे हल्दी तो हमको सब सब्जी में डालना ही होता है, तो मैंने हल्दी डाल दी है आधी चम्मच और धनिया आधी चम्मच डाल दी है।
और इसको एक बार मिला लिया है। सूखे मसाले को हमको भूनने की ज़रूरत नहीं होती है, तो इसलिए एक बार मिलाने के बाद मैंने ये जो भिंडी और तुरई था घिया यानी कि उसको मिला लिया है। और मिलाने के बाद इसको हम ढक देंगे और ढक करके इसको तब तक पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे नमक डाल करके तब तक जब तक सब्ज़ी है पक नहीं जाता। इसके बाद इसको कुछ भी नहीं करना होता है, बीच बीच में एक दो बार चला देंगे, इससे इतना पानी निकल जाता है ना कि ये अपना आप इसे तैयार हो जाता है पक के। तो दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो बना कर देखना और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहना।